आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आहूत का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले आहूत का अर्थ समझते हैं। आहूत का अर्थ होता है बुलाया गया, आमंत्रित या जिसे बुलाया गया हो, यानी कि जो इनवाइटेड हो उसे हम आहूत कहते हैं। तो आहूत का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा अनाहूत, और अनाहूत का अर्थ होता है बिना बुलाए, आमंत्रण रहित, आमंत्रित नहीं करना या बिना बुलाया हुआ या अनामंत्रित, यानी कि जिसे इनविटेशन ना हो या जो इनवाइटेड ना हो उसे हम अनाहूत कहते हैं। तो आइए अब हम आहूत और अनाहूत को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि उसने पार्टी में आहूत मेहमानों के बीच कुछ अनाहूत मेहमानों को भी देखा, यानी कि कुछ ऐसे गेस्ट्स थे जो अनइनवाइटेड थे। या फिर आप कह सकते हैं उसे लगा कि कहीं ऐसा न हो कि अनाहूत मेहमानों की वजह से आहूत मेहमानों को कुछ असुविधा हो।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।